तो गाइज आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ped ke bhago ke naam Hindi और english में, वो भी picture के साथ। तो चलिए गाइज बिना देरी के शुरू करते हैं। तो गाइज आज का हमारा पहला वर्ड है अंकुर। गाइज अंकुर को हम english में बोलते हैं स्प्राउट। अगला वर्ड है कली। कली को हम english में बोलते हैं बड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है लकड़ी। गाइज लकड़ी को हम english में बोलते हैं वुड। कांटा। कांटा को हम english में बोलते हैं थोर्न। हमारा अगला वर्ड है गुद्दा, जो लकड़ी के अंदर से निकलता है। तो गाइस गुद्दे को हम english में बोलते हैं प्लप। अगला वर्ड है गोंद। गोंद को हम english में बोलते हैं गम। हमारा नेक्स्ट वर्ड है छाल। जब भी पेड़ सूख जाता है तो उस पर एक छाल का निर्माण होता है। तो गाइस छाल को हम english में बोलते हैं बार्क। छिलका। गाइस पेड़ के ऊपर एक पतला छिलका होता है, उसको हम english में बोलते हैं स्किन। जटा। गाइस जो नारियल की जटा होती है उसको हम english में बोलते हैं कोयर। जड़। जो पेड़ की जड़ होती है उसको हम english में बोलते हैं रूट। गाइस अगला वर्ड है डाली या टहनी। तो गाइस डाली या टहनी को हम english में बोलते हैं ब्रांच। तना। पेड़ का जो तना होता है उसको हम english में बोलते हैं स्टेम। रेशा। गाइस रेशे को हम english में बोलते हैं फाइबर। पत्ता। पेड़ के पत्ते को हम english में बोलते हैं लीफ। फूल। गाइस पेड़ पे जो फूल लगते हैं उसको हम english में बोलते हैं फ्लावर। नेक्स्ट वर्ड है बीज। गाइस बीज को हम english में बोलते हैं सीड। बांस। बांस को हम english में बोलते हैं बम्बू। अगला वर्ड है झाड़ी। झाड़ी को हम english में बोलते हैं बुश। हमारा नेक्स्ट वर्ड है लता या वर्तिका। गाइस लता या वर्तिका को हम english में बोलते हैं क्रीपर। फल। पेड़ पर जो फल लगते हैं उनको हम english में बोलते हैं फ्रूट। ठूंठ। गाइस पेड़ सूखने के बाद जो ठूंठ बनता है उसको हम english में बोलते हैं स्टंप।
रस। गाइस कुछ पेड़ों के अंदर से रस निकलता है, तो गाइस उस रस को हम english में बोलते हैं जूस। गुठली। कुछ फ्रूटों के अंदर से गुठली निकलती है और उनसे पेड़ का निर्माण होता है, तो गाइस गुठली को हम english में बोलते हैं स्टोन। हमारा अगला वर्ड है छल्ले। पेड़ को काटने के बाद जो छल्ले दिखाई देते हैं उनको हम english में बोलते हैं रिंग्स। हमारा अगला वर्ड है लट्ठा। गाइस लट्ठे को हम english में बोलते हैं लोग। नेक्स्ट वर्ड है पुष्पपुंज। गाइस पुष्पपुंज को हम english में बोलते हैं ब्लॉसम। अगला वर्ड है कलम। गाइस इसमें एक पौधे को काट के उस पर दूसरा पौधा रोपा जाता है, तो गाइस कलम को हम english में बोलते हैं ग्राफ्ट। हमारा लास्ट वर्ड है पत्तियाँ। एक पेड़ की बहुत सारी पत्तियाँ होती है तो उसको हम english में बोलते हैं लीव्स। तो गाइज ये थी आज की कुछ इंपॉर्टेंट vocabulary. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को Subscribe करें। Thank you.